राजा सगर के 60,000 पुत्र, दो पत्नियां, केसमी सुमति। सगर ने अश्वमेध यज्ञ किया। कपिल मुनि के क्रोध से 60,000 पुत्र जल करके भस्म हुए। सगर की दूसरी पत्नी केसमी, केसमी के पुत्र असमंजस, असमंजस के पुत्र अंशुमान। कपिल मुनि से प्रार्थना करते हैं कि पूर्वजों के कल्याण का मार्ग बताएं। कपिल मुनि ने कृपा की, देवशरी गंगा पृथ्वी पर आ जाएं तो उद्धार संभव है। खूब तपस्या की, गंगा मैया नहीं आई। अंशुमान के पुत्र दिलीप ने कठोर तप किया, गंगा मैया पृथ्वी पर नहीं आई। दिलीप के पुत्र भक्त भागीरथ ने कठोर तप किया और भक्त भागीरथ के भक्ति भाव के बंधन में बंध के गंगा मैया को पृथ्वी पर आना पड़ा। पर गंगा जी अभी देवी के रूप में आई हैं और भागीरथ से कह रही हैं, कोपी धार्यता बेगम पतंत्या मे महीतले अन्यथा भूतलम भित्त्वा नृपयास्ये रसातलम। महाराज, तुम्हारी पृथ्वी पर ऐसा कोई है जो मेरे बेग को धारण कर सके? यदि है तो ठीक, और यदि नहीं है तो जब स्वर्ग से पृथ्वी पर गिरूंगी तो पृथ्वी को फाड़ करके पाताल में चली जाऊंगी और किसी का कल्याण नहीं होगा। तो कोई है जो मैं जब गिरूं तुम धारण कर सके? खूब विचार करके भागीरथ ने भगवान भोलेनाथ की शरण ग्रहण की और भोलेनाथ ने कृपा कर दी। कह दिया कि गंगा मैया से कहो, धारिष्यति ते वेगम रुद्र स्वाता शरीरिणाम यस्मिन्नोतमिदं प्रोते विश्वसाटीव तंतुसु। जिस प्रकार से सारी धागे से बनी होती है, वैसे ही ये ब्रह्मांड भोलेनाथ में ओत प्रोत है और वही रुद्र स्वाता भगवान शंकर आपके बेग को धारण करेंगे। और गंगा मैया स्वर्ग से पृथ्वी पर गिरी। पहले जब आई गिरी तो भोलेनाथ ने जटाएं फैलाई और फैला के गंगा जी को अपनी जटाओं में समाहित करके एक जूड़ा कस लिया गंगा भगवान शंकर की जटाओं में। भागीरथ के निवेदन पर स्वर्ग से गंगा मैया भगवान भोलेनाथ की जटाओं में समा गई, जटाओं को बांध लिया। भागीरथ के निवेदन पर महादेव ने अपनी जटाओं को खोला और जब जटाओं को खोला तो गंगा मैया शिव की जटाओं से हिमालय पर्वत पर, जिसे हम कहते हैं गंगोत्री धाम, हिमालय पर्वत पर गिरी और फिर हिमालय पर्वत से पृथ्वी पर आई। और जब पृथ्वी पर आई तो रथेन वायुवेगेन प्रयांत मनुधावती देशान पुनन्ति निर्दग्धान आसिंचद सगरात्मजान।
आगे आगे भक्त भागीरथ का रथ और पीछे पीछे गंगा मैया की प्रखर धारा, प्रबल धारा चली आ रही है, चली आ रही है, चली आ रही। जिस देश, जिस गांव, जिस नगर, जिस शहर से गंगा निकल रही हैं वो पवित्र हो रहे हैं। बढ़ते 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 बीच स्थान पे जन्नू ऋषि का आश्रम आया, गंगा जी की धारा ने बहा दिया। जन्नू ऋषि को क्रोध आया, 3 आचमनी जल में गंगा जी को पी गए। भागीरथ ने पीछे मुड़ के देखा तो गंगा जी का पता नहीं। जन्नू ऋषि खड़े थे, पूछा कि माता जी कहाँ है? कहा मेरे पेट में। क्यों? कहा मेरे आश्रम को बिगाड़ा, बहा दिया तो मैंने गुस्से में पी लिया। कहा प्रभु उनको बाहर निकालो, संसार को उनकी जरूरत है। तब जन्नू ऋषि की बेटी जाह्नवी के रूप में गंगा प्रकट हुई। जन्नू की बिटिया जाह्नवी बनकर के आई हैं, इसलिए गंगा की एक धारा को जाह्नवी के नाम से जाना जाता है। अब जाह्नवी बनकर के जब आगे बढ़ी, उस समय हरिद्वार पहुंची। अब हरिद्वार में सप्त ऋषियों का आश्रम। गंगा जी ने भी सोचा एक ऋषि के आश्रम को बहाया था, 3 आचमनी में पेट में पहुंचा दिया, 7 7 हैं, एक का भी आश्रम कुछ थोड़ा बहुत यहाँ वहाँ हुआ तो पता नहीं क्या करेंगे। इसलिए गंगा मैया 7 भागों में बट गई हरिद्वार में, जिसे सप्त सरोवर के नाम से जाना जाता है। वहां से बढ़ती गई, बढ़ती गई, बढ़ती गई, बढ़ती गई, बढ़ती गई और बढ़ते बढ़ते गंगा मैया वहां पहुंची जहां सगर के पुत्र राख का ढेर बनकर के पड़े थे। और जैसे ही उस राख के ढेर में गंगा जल का स्पर्श हुआ, सगर के 60,000 पुत्रों का उद्धार हो गया, सगर के पुत्रों को मोक्ष पद की प्राप्ति हो गई। ये गंगा मैया की महिमा है। इसलिए कहते हैं गंगे गंगे यो ब्रूयात योजनानां सतैरपि तस्य नश्यन्ति पापानि कैवल्लभ लभते मुदा। गंगा जी के नाम को सैकड़ों किलोमीटर दूर बैठ के भी ले लिया जाए तो भगवती व्यक्ति के पापों को नष्ट कर देती हैं। बोलिए गंगा मैया
की जय।
इसलिए कहा जाता है तू वरदानी है गंगे, तू कल्याणी है गंगे, तू वरदानी है गंगे,
तू वरदानी है गंगे, तू कल्याणी है गंगे।
हे भागीरथी हे गंगे,
हे भागीरथी हे गंगे,
पतित पावनी हे गंगे,
पतित पावनी है गंगे,
पाप नाशनी हे गंगे,
पाप नाशिनी है गंगे।
तू वरदानी है गंगे, तू कल्याणी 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 है गंगे।
गंगा मैया की महिमा अपार है, अनंत है, अद्वितीय है, अपरंपार है।